Hello students, welcome to MK maths world. Students, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू, और जो हमारे साथ नए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई स्टडी बेस्ड वीडियो आप तक पहुंच पाएँ। स्टूडेंट्स, कई बार आप हमें मैसेज करते हो कि आपको हमारी वीडियोस नहीं मिली, तो उसके लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको वीडियोस मिल सके।
स्टूडेंट आज हम एट्थ क्लास का सेवनटीन चैप्टर जो है कंस्ट्रक्शन ऑफ Quadrilaterals आपकी डिमांड पे वो लाए हैं। तो स्टूडेंट इसमें हम क्वाड्रिलेटरल जो है वो स्केल और कंपास की हेल्प से ड्रॉ करेंगे। बहुत ही इजी टॉपिक है स्टूडेंट, ध्यान से आप अगर समझोगे और साथ साथ मेरे करोगे देन आपको और इजी लगेगा ये। तो सबसे पहले 17 चैप्टर जो है उसका फर्स्ट सम देखो, construct a quadrilateral A B C D if A B 4.5 centimetre, B C 5.5 centimetre, C D 5 centimetre और D A 4.8 centimetre and angle given है आपको ए बी सी 60 डिग्री। तो स्टूडेंट इनकी हेल्प से हम एक क्वाड्रिलेटरल जो है वो कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो सबसे पहले स्टूडेंट क्या करेंगे, जो भी इंफॉर्मेशन हमें गिवन है सम में उसका रफ स्केच बनाएंगे। तो देखो A B C D quadrilateral बनाना है हमने, तो ठीक है, ऐसे आप रफ में क्वाड्रिलेटरल लिख लोगे, बना लोगे, ठीक है, रफ स्केच के लिए। तो यहाँ पे ए बी सी और डी, ठीक है। अब क्योंकि बी पे उसने एंगल दिया हुआ है ना A B C 60 degree, it means ये जो एंगल बीच में है, ठीक है, ये हमें गिवन है, बी एंगल है इसमें, तो बी पे गिवन है 60 का एंगल जो हमें कंस्ट्रक्ट करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट ये साइड्स दी हुई हैं, ये है 4.5, ये वाली 5.5, सी डी जो है वो 5 सेंटीमीटर और 4, ये ए डी 4.8 सेंटीमीटर, ठीक है। ऐसे रफ में पहले स्केच बना लोगे, देन इसको देख देख के आप सामने स्केल से और कंपास से ये बनाओगे कंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो इसके लिए स्टूडेंट सबसे पहले आपने ये वाली बी सी लाइन जो है वो ड्रॉ करोगे 5.5 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे स्केल से आप स्केल रखोगे यहाँ पे और ये ज़ीरो से लेके 5.5 तक की लाइन ड्रॉ कर लोगे, यहाँ तक आएगी, ठीक है। ये 5 और आगे जो छोटी लाइंस हैं वो 5 गिन के, ठीक है। अब ये हो गई हमारे पास 5.5 सेंटीमीटर और ये बी पॉइंट, ये सी पॉइंट, क्लियर। नाउ यहाँ पे एंगल ड्रॉ करना है हमने 60 का, तो कंपास की हेल्प से आप 60 का एंगल ड्रॉ करोगे। कैसे, पहले थोड़ी सी खोल लोगे कंपास को अपनी, ठीक है। एंगल कैसे ड्रॉ करते हैं 60 का, सबसे पहले ये जो बी पॉइंट है यहाँ पे आप इस नोक को रखोगे, ये रख लिया आपने, एक ऐसे हाफ सर्कल जो है वो ड्रॉ करोगे, ठीक है। अब यहाँ तक आया ना ये सर्कल, यहाँ पे कंपास रख के, ठीक है, ये जो फर्स्ट कट आप लगाते हो ये वाला, ये एंगल कौन सा आता है, 60 का। आप ऐसे स्केल की हेल्प से उसके बाद ये क्रॉस से पास करोगे लाइन, ठीक है, यहाँ बी तक, ये हो गया हमारा 60 का एंगल, ठीक है। नाउ स्टूडेंट ये वाली लाइन देखो ध्यान से, ये 4.5 ड्रॉ करनी है हमने, ठीक है। तो 4.5 तक देखो कहाँ पे आएगी, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। ये कट दोगे यहाँ पे इसे, ये हो गई हमारी 4.5, क्लियर। यहाँ पे लिख लोगे 4.5 सेंटीमीटर। नाउ यहाँ सी से जो सी पॉइंट है वहाँ पे देखो कितना सी से डी लेना है हमने, फाइव, फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ सी से हम ये हो गया सी से 5 सेंटीमीटर ज़ीरो तक, ठीक है। यहाँ पे ऐसे कट लगा दोगे, ये हो गई हमारी 5 सेंटीमीटर की लाइन। तो स्टूडेंट अभी ये हमें पता नहीं है ना कि यहाँ से मिलाएं इसको या इधर से, कहीं से भी मिल सकती है ना, 5 ही होगी सेम। लेकिन वो वाली लाइन जो है हमने पॉइंट कैसे ढूंढना है, ये डी वाला, ये जो पॉइंट दिया हुआ है ना हमें ए से डी तक 4.8, तो वहाँ से ए से ये वाला पॉइंट आया ना हमारे पास, ये कट जो लगा है, ठीक है। जब भी ऐसे क्रॉस बने देन वही पॉइंट होगा हमारा, ये ए पॉइंट है, ए से अब हमने डी की लाइन जो है 4.8 तक ड्रॉ करनी है। तो यहाँ पे देखो 4.8, ये 5, ये 6, 7 और 8 यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, ये पॉइंट और ये 0, यहाँ पे इसे 0 तक खोलोगे, ठीक है, ये ऐसे कट लगा दोगे। अब इस कट को ज़रा क्लियर करेंगे हम, देखो, ठीक है, यहाँ से 5 वाला जो कट था ये वाला, ठीक है, ये बन गया ना क्रॉस। अब इस क्रॉस को हम ऐसे मिला देंगे यहाँ पे, ये जब आप मिलाओगे तो केयरफुली मिलाना है स्टूडेंट लाइंस को, ये पूरी पॉइंट के बीच में से निकलनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे सी तक। ऐसे ही ये वाले दो पॉइंट हैं जो ए और ये डी पॉइंट आया ना हमारे पास, ठीक है, ये ए और डी को ऐसे मिलाओगे, यहाँ पे क्रॉस बन रहा है, बिल्कुल क्रॉस को क्रॉस के साथ, ठीक है, ऐसे। क्लियर। तो ये आ गया हमारे पास 4.8 सेंटीमीटर वाली लाइन और इधर 5 सेंटीमीटर वाली लाइन। ये हो गया A B C D quadrilateral. यही बनाना था हमने। तो स्टूडेंट सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले एक रफ स्केच बनाओगे आप, वहाँ पे जो भी आपको गिवन है वो सभी लिख लोगे, ठीक है। देन उसको देख के आपने यहाँ पे ड्रॉ करना है। पहले बी सी ड्रॉ कर ली 5.5 स्केल की हेल्प से, ठीक है। देन बी पे 60 का एंगल बना लिया, उसको कहाँ पे कटना है हमने, 4.5 पे, ये कट लगा दिया, ए पॉइंट आ गया हम अब हमारे पास। देन सी पे प्रकार रख के स्केल से मेजर करके 5 सेंटीमीटर का यहाँ पे कट लगा दोगे, ठीक है। ये लाइन, अब ए वाला पॉइंट जो था वहाँ से हमने डी पे कट लगाया 4.8 और इनको ज्वाइन कर दिया। ये आ गया हमारे पास A B C D quadrilateral. Clear student?
Now student second sum जो है उसमें देखो जो इन्फॉर्मेशन गिवन है आपको उससे रफ स्केच बनाओगे, ठीक है। रफ स्केच में यहाँ पे A B C D quadrilateral हमने बनाना है, कंस्ट्रक्ट करना है। तो यहाँ पे रफ पे आप ऐसे एक क्वाड्रिलेटरल जो है वो ड्रॉ कर लोगे। ए बी सी डी है, ए बी सी और डी, ठीक है। ये उसने सी पे एंगल दिया हुआ है हमें 75, तो यहाँ पे 75। देन साइड्स ये 3.5, ये 4, यहाँ पे बी सी भी 4 है, ठीक है, ये दोनों, और ये वाली 5 सेंटीमीटर, ठीक है। अब ये वाली जो गिवन है आपको इन्फॉर्मेशन, उसकी हेल्प से आप एक क्वाड्रिलेटरल ड्रॉ करोगे। तो सबसे पहले ये बेस वाली लाइन बनाएंगे सी डी 3.5, तो यहाँ पे 3.5 की लाइन बनाएंगे। ये हो गई हमारे पास 3.5 यहाँ पे, ठीक है।
ये आ गया सी पॉइंट, ये डी और ये 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। ये आगे दोनों पॉइंट यहाँ पे। नाउ ये सी पॉइंट पे हम 75 का एंगल बनाएंगे। तो स्टूडेंट 75 का एंगल आपको बनाना आता होगा, प्रीवियस क्लासेस में आपने सीखा है ना। सबसे पहले 90 का एंगल बनाएंगे, देन उससे 75। तो कैसे स्टूडेंट बनाते हैं, यहाँ पे 90 का एंगल सबसे पहले बनाएंगे, ये सी पे रख के ऐसे हाफ सर्कल, देन यहाँ से फर्स्ट कट ये वाला 60, देन 60 से ये 120 और इसी को आगे कर देते हैं, ठीक है। देन ठीक है, ये 90 का पहले बना लोगे। नाउ 90 से आप 75 का कैसे बनाओगे, देखो ये जो यहाँ से आपने 60 का ये वाला कट लगाया था ना, इसी को आगे, ठीक है, तो यहाँ से ये वाला कट 90 का है ना यहाँ पे, यहाँ से आप इसे काटोगे तो ये बन जाएगा 75 का, यहाँ पे ऐसे, ठीक है, ये हो गया 75 का। अब ये वाली जो लाइन है बी सी, वहाँ पे देखो कितनी है, 4 सेंटीमीटर, तो यहाँ से आप 4 सेंटीमीटर का कट लगाओगे। ये कहाँ पे कटेगा देखो, 0 पे, यहाँ पे, ठीक है। ये हो गया हमारा पॉइंट बी, ये हो गई 4 सेंटीमीटर, ठीक है। नाउ डी से जो सामने ए वाली है, ठीक है, ए डी लाइन, वो 4 सेंटीमीटर है, तो यहाँ से भी 4 का एक कट लगाओगे, 4 सेंटीमीटर का, ये मेजर करोगे पहले, ठीक है, 0 तक, तो ये हो गया हमारा ए डी। नाउ अब यहाँ पे देखो हमें पता नहीं ना कहाँ पे अब करें, कोई क्रॉस ही नहीं बन रहा, कोई पॉइंट नहीं है, है ना। तो सबसे पहले हम बी से ए तक लाइन लगाएंगे, कितनी, 5 सेंटीमीटर। तो बी पॉइंट जो है वहाँ से देखो ये बी पॉइंट फाइव रख लिया यहाँ पे, बी पॉइंट पे ये हो गया 5, ठीक है। नाउ 0 तक यहाँ पे 5 सेंटीमीटर, ये हम यहाँ से ऐसे, ठीक है, ये कट लग गया। अब आ गया हमारे पास पॉइंट यहाँ पे ए, इनको आप यहाँ पे मिला दोगे ऐसे, ये आ गई हमारी बी ए 5 सेंटीमीटर और ये ए और डी फोर सेंटीमीटर, ठीक है, यही हमें चाहिए था quadrilateral A B C D. Clear student? सबसे पहले क्या किया देखो हमने, सबसे पहले सी डी लाइन लगाई 3.5 सेंटीमीटर, देन यहाँ पे 90 का एंगल बना के फिर 75 का एंगल चाहिए हमें, वो बनाएंगे। ठीक है, 90 वाली जो लाइन है वो डॉट डॉट वाली लगाओगे, ये 75 का एंगल बन गया यहाँ पे। ठीक है, ये 75 वाली जो लाइन है इसको हमने 4 सेंटीमीटर तक ऐसे कट लगाना है, ये क्रॉस बन गया ना अब यहाँ पे। ठीक है, अब बी से ए की जो लाइन है वो है 5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे प्रकार रख के 5 सेंटीमीटर तक कट लगा देंगे। ठीक है, यहाँ से डी से 4 सेंटीमीटर ए तक ये क्रॉस बन जाएगा। अब सभी को आप क्या कर दोगे, मिला दोगे, तो वो आ गया A B C D quadrilateral. Clear? तो ये था आज हमारा 17 चैप्टर का फर्स्ट सम और ये सेकंड।
तो स्टूडेंट देखा कितने इजी वे से हमने ये टॉपिक सीखा है। ऐसी और स्टडी बेस्ड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और like ज़रूर करें। Thank you.